अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि pharmaceutics की तैयारी आप लोगों की बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज का जो टॉपिक है, आज का टॉपिक उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कि जिनको बुक से याद करने में थोड़ी सी डिफ़िकल्टी हो रही थी, ठीक है, तो उनके लिए थोड़े से इजी नोट्स बनाने की पूरी कोशिश की गई है, राइट। अच्छा, लेट्स स्टार्ट आवर lecture. आप लोग कहते हो pharmaceutical incompatibility, यानी कि अद-, अद्वियात के अंदर गैर मुताबिकत होना, यानी कि उनके अंदर दो या दो से ज़्यादा अज्जा का जब आपस में मिल जाते हैं, ठीक है, तो फिर एक अनडिज़ायरेबल प्रोडक्ट का बनना, यानी कि जो कि गैर मन चाहा है, यानी कि जो हम नहीं चाहते ऐसा प्रोडक्ट का बन जाना, इस चीज़ को हम लोग इनकम्पैटिबिलिटी का नाम देते हैं, ठीक है। And undesirable, undesirable product is formed by mixing the substances which are opposite in nature, जो कि बन जाता है कैसे, अगर हम लोग मिक्स करते हैं सब्सटेंसेस को जो कि मुख-, मुखालिफ कुदरत रखते हैं, ठीक है, and it will be harmful for health, और वो हमारी सेहत के लिए भी नुकसानदेह हैं। हमारी बुक के अंदर तीन टाइप्स लिखी हुई हैं, Therapeutic incompatibility, chemical और physical incompatibility. सबसे पहले पहले Therapeutic incompatibility की बात कर लेते हैं। तो Therapeutic, जैसे कि हमें पता है अद्वियात के असरात, ठीक है, तो अगर तो जहाँ कहीं पर भी हमारी अद्वियात के असरात से मुतालिक जो भी गैर मुताबिकत सूरत हाल बन जाएगी तो उसका हम लोग Therapeutic incompatibility का नाम देंगे। डेफिनेशन लिखते हैं तो हम कहते हैं this incompatibility is due to the combination of drugs having antagonistic और अपोजिंग प्रॉपर्टीज, यानी कि अगर हम कंबाइन करते हैं अपनी ड्रग्स को, ऐसी ड्रग्स जो कि एंटागोनिस्टिक हैं, यानी कि मुखालिफ असर रखने वाली हैं, या फिर अपोजिंग प्रॉपर्टीज, या समटाइम क्या होता है ज़रूरत से ज़्यादा खुराक लेने पर जो हमें नहीं चाहिए थी, या फिर सेम असरात मीन सेम असर वाली अद्वियात लेने पर खसूसियात रखने वाली जब हम लोग एक साथ ले लेते हैं तब जो गैर मुताबिकत पैदा होती है, it will be called as therapeutic incompatibility, right. Types of therapeutic incompatibility की बात कर लेते हैं तो आप लोग कहते हो ओवरडोज। ओवरडोज क्या होता है, जब हम लोग टू लार्ज, ज़्यादा मीन बहुत बड़ी खुराक ले लें, या टू मैनी डोजेज या बहुत ज़्यादा खुराक ले लें तो ओवरडोज कहलाती है। Wrong dosage form, dosage form का हमें पता है कि तैयारशुदा हालत। अब क्या है, अगर हम लोग एक ऐसी तैयारशुदा हालत ले लें which is different from order of physician, जो हमें फिजिशियन ने ऑर्डर ही नहीं किया, यानी कि जो हमें उसने ऑर्डर किया था फिजिशियन ने, उससे हम लोग मुख्तलिफ दवा ले लें, ठीक है, डिफरेंट शेप की ले लें, यानी कि अगर उसने हमें, अ, एडवाइस की थी कि आपने इंजेक्शन लगवाना है और ये हम इंजेक्शन जो था वो आईवी लगवाना है, और हमने क्या किया, हमने इंट्रामस्कुलरली लगवा लिया, तो वो रॉन्ग डोजेज फॉर्म में आ जाएगा Therapeutic incompatibility में। कॉन्ट्राइंडिकेशन ये एक ऐसी वजह है जो कि बना देती है inadvisable to use specific drug, यानी कि किसी भी मखसूस दवा को इस्तेमाल करने से ममनू करना, मीन करार देना, ऐसी सूरत को या ऐसी वजह को आप लोग कॉन्ट्राइंडिकेशन का देते हो नाम, ठीक है, यानी कि कॉन्ट्रा इंडिकेशन, इंडिकेशन इस्तेमाल, कॉन्ट्रा यानी कि उसका उससे रोक लेना।
ड्रग साइनर्जी यानी कि taking drugs having same effect, ऐसी अद्वियात ले लेना जो कि सेम असरात रखती हैं और वो फिर produce greater effect on taking together. अगर हम उसे इकट्ठा ले लेंगे उन दोनों अद्वियात को तो वो ज़रूरत से ज़्यादा असर असर दिखाएगी, यानी कि बहुत ज़्यादा असर दिखाती है बनिस्बत उसके जब हम लोग उसको अलग अलग लेते हैं, ठीक है। फिर drug antagonism, interaction of two or more drugs, यानी कि दो या दो से ज़्यादा अद्वियात का इंटरेक्शन होना, कब? जब ये दोनों in which one drug blocks और reverses the effect of another drug, जब एक दवा जो है वो दूसरे के असर को या तो ब्लॉक कर देती है, रोक देती है, या रिवर्सेस उसका ऑपोजिट कर देती है। एज फॉर एग्जांपल अगर आप लोग बात कर लेते हो सी एन एस स्टिमुलेंट की and C N S depressant की, ठीक है, एक जगह पे सी एन एस स्टिमुलेंट ले रहे हो और उसके साथ ही आप लोगों ने सी एन एस डिप्रेसेंट भी ले लिया तो ये एक दूसरे के असर को ज़ाइल कर देगी, ख़त्म हो जाएगा इफेक्ट, ठीक हो गया, राइट right. इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं chemical incompatibility की। chemical incompatibility की बात करते हो तो कहते हो ये एक ऐसी मीन एक ऐसा रिएक्शन है जिस मीन एक ऐसा chemical रिएक्शन मीन पैदा होता है जिस मीन दरमियान, किसके दरमियान में, इंग्रेडिएंट्स के दरमियान में, ठीक है, और एक अनडिजायरेबल प्रोडक्ट जो है, कंपाउंड जो है वो पैदा हो जाता है। यानी कि in which a chemical reaction takes place between the ingredients and a new undesirable, जो हमने नहीं चाहा चाहा, ठीक है, मीन जो हमें नहीं चाहिए था ऐसा प्रोडक्ट जो है वो बन गया है, then it will be called as chemical incompatibility, ठीक हो गया। अब हमारे बुक्स में क्या है, हमारे बुक्स में लिखा हुआ है टाइप्स ऑफ chemical incompatibility, जबकि ये टाइप्स नहीं है chemical incompatibility की, ये सॉल्यूशंस हैं। यानी कि अगर तो chemical incompatibility हो जाती है तो हम लोग उसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं, उसको हल कैसे कर सकते हैं, यानी कि उसको ठीक कैसे कर सकते हैं, तो वो दो तरह से किया जा सकता है, एक होता है टॉलरेटेड और दूसरा होता है एडजस्टेड। टॉलरेटेड में क्या है, इसके अंदर हम लोग chemical रिएक्शन की नौइयत को कम कर सकते हैं, कैसे, बाय डाइल्यूटिंग, यानी कि अगर हम अपने सॉल्यूशन को पतला कर लें तब, और या फिर हम लोग उसके मीन चेंज कर दें, तब्दील कर दें ऑर्डर ऑफ मिक्सिंग को। एज फॉर एग्जांपल आप लोग कहते हो ए को पहले बी में मिलाया, बी को फिर सी में मिलाया, इनको इस तरतीब से मिलाने पर जो आपका ए बी सी मिला, ठीक है, उसने अपना रंग तब्दील कर लिया या फिर वो प्रेसिपिटेट हो गया, फट गया, तो हम कहते हैं chemical incompatibility है। लेकिन अगर हम पहले ए को सी में मिलाते हैं और फिर ए सी दोनों के अंदर हम लोग बी को मिलाएंगे, यानी कि ए सी बी हमारे पास बनता है, तो हम लोग कहते हैं कि वो हमारा मीन परफेक्ट फॉर्म में बन गया है, तो हम लोग कहते हैं चेंज ऑर्डर ऑफ मिक्सिंग, यानी कि हम लोग ऑर्डर जो है उसकी मीन जो तरतीब है मिक्स करने की उसको तब्दील कर लेते हैं, तो वो हमारे लिए बेहतर हो जाता है, ठीक हो गया, यानी कि टॉलरेटेड आ गया। सेकंड वन हमारे पास एडजस्टेड होता है, यानी कि हम एडजस्ट कर सकते हैं। क्या एडजस्ट कर रहे हैं, यानी कि हम लोग जो जो इंग्रेडिएंट जो है वो chemical रिएक्शन पैदा कर रहा है, अगर हम उस इंग्रेडिएंट को तब्दील कर दें एक ऐसे इंग्रेडिएंट के साथ, ठीक है, जो कि इक्वल Therapeutic वैल्यू रखता हो, यानी कि बराबर का, का उसका असर हो, ठीक है, यानी कि हमारे पास सपोज दो इंग्रेडिएंट्स हैं, एक हमारे पास एक्स है और एक वाई, ठीक है। अब हमें पता है ये जो एक्स है ना, ये क्या कर रहा है, ये हमारे मीन केमिकल रिएक्शन के अंदर जो है ये आ, उसके अंदर मतलब कि केमिकल इनकम्पैटिबिलिटी पैदा कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम लोग इसको बैन कर देंगे और वो वाली चीज़ जो कि हमारे पास मतलब कि एक ऐसा इंग्रेडिएंट जो कि सेम इफेक्ट रखता था, एक्स जैसा ही इफेक्ट रखता था, लेकिन ये कोई किसी किस्म के मेन चेंजेस नहीं लेकर आ रहा, केमिकल इंटरेक्शन नहीं कर रहा, तो हम लोग फिर इसको इस्तेमाल कर लेंगे और इसको हम लोग रोक देंगे इसके इस्तेमाल से। तो it is called as adjusted in which change in the formulation is needed, यानी कि फॉर्मुलेशन की को तब्दील करना हमारे लिए मीन ज़रूरत ज़रूरी हो जाता है। विद अ कंपाउंड, ऐसे कंपाउंड के साथ ऑफ इक्वल Therapeutic वैल्यू, जिसकी जो असर है Therapeutic वैल्यू जो है वो सेम है। ठीक हो गया। अब हम लोग बात कर लेते हैं फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी की। तो फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी में क्या होता है कि जिसके अंदर क्या है कि हमारी जो दवा जो तैयार हुई है उसकी हालत तब्दील हो गई है और वो उसकी एक ऐसी हालत में तब्दील हो गया है, ठीक है, जो कि बज़रिया हमें नज़र भी आ रहा है, ठीक है, यानी कि उसका रंग तब्दील हो गया या फिर आपस में हल नहीं हो सका, या फिर हम लोग कहते हैं कि फट गया वो, या फिर हम लोगों ने लाइक सॉलिड्स को आपस में मीन मिक्स करते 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 वो लिक्विफाई हो गया, ठीक है। तो अब हम इसको रीड आउट कर लेते हैं। In which an unacceptable product is formed, ठीक है, जिसके अंदर हम लोगों का अनएक्सेप्टेबल यानी कि जिस जो हमें मीन हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते ऐसा प्रोडक्ट अगर बन जाता है, ठीक है, when two or more substances are mix together, जब दो या दो से ज़्यादा अज्जा को आपस में मिलाते हो एंड आर विजिबल, और वो नज़र भी आ रहा है, ठीक है, and can be corrected by using pharmaceutical skills, और हम लोग उसको तब मीन ठीक भी कर सकते हैं अपने फार्मास्यूटिकल स्किल्स को इस्तेमाल करके। पहले हम लोग टाइप्स देख लेते हैं कि फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी की एग्जाम कौन कौन से होती हैं। As for example immiscibility. Immiscibility जैसे हमारे इमल्जन में होती है, हम लोग कहते हैं कि आप लोग क्या करते हो, आप लोग ऑयल और वाटर को आपस में मिक्स करते हो, ठीक है, आप कहते हो ऑयल इन वाटर होती है आपकी इमल्जन, या फिर वाटर इन ऑयल होती है, ठीक है, तो वो इमिसिबल है, दोनों सॉल्वेंट जो हैं वो आपस में इमिसिबल होते हैं। लेकिन आपको पता है कि अगर हम इमल्सिफाइंग एजेंट का इस्तेमाल करेंगे तो वो मिसिबल हो जाएगा, यानी कि ठीक कर देंगे हम लोग। दूसरी चीज इनसॉल्युबिलिटी, यानी कि आपस में ना हल होना, ठीक है, तो हम लोगों को पता है कि अगर तो हम लोग सॉल्युबिलाइजर्स इस्तेमाल करते हैं, सॉल्युबिलाइजर्स, ठीक है, तो हम लोग क्या कहते हैं, हम कहते हैं अगर हम लोग सॉल्युबिलाइजर्स का इस्तेमाल करेंगे तो वो सॉल्युबल हो जाएगा, हल हो जाएगा, तो हम लोगों ने इनसॉल्युबिलिटी को ठीक कर दिया। इनसॉल्युबिलिटी बजाते खुद क्या थी, फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी। हमने सॉल्व कैसे किया, फार्मास्यूटिकल स्किल्स के इस्तेमाल से।
फिर हम लोग कहते हैं प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है, फटकड़ियाँ बन जाती हैं, हम लोग उसको भी ठीक कर सकते हैं। लिक्विफैक्शन हो जाती है। लिक्विफैक्शन होना क्या कि सपोज अगर आप लोग मीन अपने पेस्टल एंड मॉर्टर के अंदर, ठीक है, आप लोग इसके अंदर आपने सॉलिड डाला, सॉलिड पार्टिकल्स, और उनके अंदर इतनी ताकत थी कि वो मीन मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करके अपने आप को मीन एक सॉल्यूशन में तब्दील कर दें, लिक्विफाई हो जाएं, ठीक है। आपने सॉलिड डाला था, आपने जब उसको मिक्स करना स्टार्ट किया तो उन्होंने क्या किया, वो उन्होंने मॉइस्चर यानी कि एयर में से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब किया, ठीक है, और अपने आप को लिक्विड के अंदर तब्दील कर दिया, तो ये लिक्विफैक्शन हो गई। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ऐसे सूरत में एक ऐसे प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, जहाँ पर हम लोग मिक्स कर रहे हैं ऐसे सॉलिड्स को जिनका डर है कि हाँ जी वो लिक्विफाई हो सकते हैं, तो हम लोग ऐसे सब्सटेंसेस का इस्तेमाल करते हैं जो डेसिकेंट होते हैं, ठीक है। और डेसिकेंट के बारे में हमें पता है डेसिकेंट क्या होता है, ये मॉइस्चर में से जो सॉरी एनवायरनमेंट में से, एटमॉस्फेयर में से, सॉरी एटमॉस्फेयर में से ये मॉइस्चर को जज्ब कर लेता है, ठीक है, और ये हमारे जो chemical है उसको लिक्विफाई होने नहीं देता, ठीक है। जो भी मॉइस्चर आ रहा होगा वो ये खुद ही जज्ब कर लेगा, ठीक है, और वो ड्राई रखेगा हमारे सॉलिड सब्सटेंस, मतलब इस सब्सटेंस को जिसको लिक्विफैक्शन होने का खदशा है, ठीक है, राइट। I hope कि आप लोगों को आज का लेक्चर सही से समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।